Hello students, welcome back to Organized Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करेंगे worksheet 19 for class 6 English की। बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए 2DECEMBER 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की वर्कशीट में हम पोएम द काइट जो है अपनी पोएम जो है वो कंटिन्यू करेंगे। Read the poem below and fill in the blanks on the adjacent side to the corresponding stanzas. You can take hints from the explanation of the stanzas provided. So आपको बच्चों यहाँ पर पोएम दी गई है और पोएम से रिलेटेड जो यहाँ पर आपको फिलअप्स हैं, स्टेंजास से रिलेटेड आपको यहाँ पर फिलअप्स गिवन है, साथ में हिंट्स भी गिवन है और ये फिलअप्स जो है आपको फिल करने हैं। सो, हम पहले पोएम जो है उसको रीड करेंगे। How bright on the blue is a kite when it's new, with a dive and a dip. It snaps its tail, then soars like a ship, with only a sail as over tides of wind it rides, climb to the crest. तो बेटा हमने ये स्टेंजा जो है लास्ट वर्कशीट में भी पढ़ा था। हमने पढ़ा कि यहाँ पर जो पोएट हैं उन्होंने कैसे जो काइट है उसकी ब्यूटी को मेंशन किया है। वो बताते हैं कि जब जो काइट है वो नई होती है तो वो बहुत ब्राइट लगती है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है in the sky. Okay, blue यहाँ पर क्या है, sky. Is a kite when it's new with a dive and dip. और किस तरह से जो काइट है, जब हम काइट को फ्लाई करते हैं, उड़ाते हैं, तो क्या होता है, वो इस तरह गोता खाती हुई डाइव एंड डिप वो जो है हवा में तैरती है। It snaps its tail then soars like a ship. यहाँ पर बच्चों काइट का जो कंपैरिजन है वो किससे किया गया है, शिप से किया गया है। ठीक है, कि किस तरह से वो अपनी टेल के साथ फड़फड़ाती हुई जो आवाज़ होती है वो करती हुई आगे बढ़ती है हवा के साथ। जिस तरह जो शिप है वो जो है अपनी सेल के साथ क्या है कि विंड के साथ वो आगे बढ़ता है। As over tides of wind it rides climb to the crest. और जो विंड है उसके साथ जो काइट है वो ब्लो करती हुई क्रस्ट तक पहुंच जाती है, यानी बहुत ऊंचाई तक पहुंच जाती है। नेक्स्ट स्टेंजा है of a gust and pulls then seems to rest as wind falls. When string goes slack you wind it back and run until a new breeze blows and its wings fill and up it goes. यानी यहाँ पर क्या बताया गया है बच्चों, यहाँ पर बताया गया है कि किस तरह से जो काइट है of a gust and pulls, यानी हवा के झोंके के साथ जो है काइट वो क्या है, वो जो है आगे बढ़ती है और किस तरह से आप उसकी स्ट्रिंग जो है वो खींच लेते हैं। Then seems to rest as wind falls. और जैसे ही हवा जो है विंड वो कम होती है तो काइट भी क्या करती है, काइट भी जो है रेस्ट करने लगती है, यानी उड़ना बंद कर देती है, वो आवाज़ नहीं आती है। तो यहाँ पर इस तरह जो है पोइट ने मेंशन किया है।
ठीक है, कि किस तरह से काइट वो भी रेस्ट करती है जब विंड जो है वो चलना बंद हो जाती है। When string goes slack, यहाँ पर भी बताया गया है बच्चों स्ट्रिंग गोज स्लैक, जो रस्सी है वो जो बंधी हुई है वो स्लैक यानी यहाँ पर क्या होता है, लूज, ठीक है, बिकम लूज यानी ढीली पड़ जाती है। सो, स्ट्रिंग जो है वो भी क्या हो जाती है, वो ढीली पड़ जाती है। You wind it back and run until a new breeze blows, और आप क्या करते हो जब वो ढीली पड़ जाती है तो उस रस्सी को जो है अपनी तरफ खींच लेते हो और दौड़ते रहते हो जब तक कि जो है उसको यानी उड़ाने के लिए दौड़ते हो जब तक कि एक नई ब्रीज, न्यू ब्रीज ब्लॉज यानी जब तक एक नई ब्रीज जो है वो ब्लो नहीं करती, हवा नहीं चलती। And its wing fills and up it goes, और जब नई हवा चलती है फिर से ये इसके जो विंग्स हैं यानी इसके जो विंग्स हैं वो फिल हो जाते हैं एयर से, यानी वो फिर से जो है क्या होती है, उड़ने लगती है और and and up it goes, और इसको जो है ऊपर ले जाती है। नेक्स्ट पैराग्राफ देखिए, how bright on the blue is a kite when it's new. अब यहाँ पे पोइट ने जो फर्स्ट लाइन है बेटा वही जो है यहाँ पर रिपीट की है, how bright on the blue, यहाँ पर वही जो काइट है उसकी ब्यूटी को मेंशन करते हुए कहते हैं कि जो काइट है वो बहुत ही जो है ब्राइट, अट्रैक्टिव, वाइब्रेंट यहाँ पर लगती है। ओके, when it's new, जब ये नई होती है। But a ragged thing you never will see when it flap on a string in the top of a tree. अब यहाँ पर इन जो स्टेंजा है, ये जो लाइंस हैं, इनमें पॉइंट मेंशन करते हैं कि जब ये जो, जो काइट है अगर ये किसी ट्री में फंस जाती है तो क्या होता है, ये जो है फट जाती है, ठीक है। और इसके अंदर जैसे आपने देखा है कि जब काइट जो है वो कहीं पे फंस जाती है तो उसके अंदर होल्स हो जाते हैं, फिर वो इतनी अट्रैक्टिव नहीं लगती। ओके, सो यहाँ पर देखिए जो रेगडर है इसका मतलब क्या है, it means that rough और ugly, but a ragged thing you will you never will see. और ये जो फटी हुई, ये जो रफ, ये जो अगली काइट हो जाती है, इसको जो है आप नहीं देखना पसंद करते क्योंकि वो अच्छी नहीं लगती है। Okay, when it flips on the string in the top of the tree, जब ये फ्लैप यानी एक तरह से फंस जाती है, ठीक है, on a string string and in the top of a tree, तो इस तरह से जो है जब ये फंस जाती है तो फट जाती है, तब वो ना वाइब्रेंट लगती है ना अट्रैक्टिव लगती है और उसको आप देखना नहीं चाहते। तो इस तरह से यहाँ पर इसको एक्सप्लेन किया गया है। काइट की ब्यूटी को पहले एक्सप्लेन किया पोइट ने और उसके बाद उन्होंने बताया कि जब जब वो अगली हो जाती है किस तरह से वो फट जाती है और जो है उसको आप देखना पसंद नहीं करते। तो बेटा ये आपकी कंप्लीट जो है पोएम थी और अब हम करेंगे इसके फिलअप्स। सो फर्स्ट यहाँ पर गिवन है A new kite looks bright in the sky as it dips and dives. It pulls its strings and flies like a ship on waves. The wind help it right and the reach the maximum height in the sky. तो फर्स्ट जो स्टेंजा है उसका यहाँ पर मीनिंग दिया गया है कि वही जो हमने अभी पढ़ा, काइट जो है वो ब्राइट लगती है स्काई में एंड ये डिप करती है, डाइव करती है, ठीक है। ये वेव्स की तरह जो है, जिस तरह शिप जो है वेव्स पे चलता है, इसी तरह जो विंड के साथ जो काइट है वो भी आगे बढ़ता है एंड अपनी जो मैक्सिमम हाइट है स्काई में वो जो है मैक्सिमम हाइट अटेन करता है। नाउ फर्स्ट फिलअप है, the blue in the first line refer to the. So blue क्या है? ब्लू इज द स्काई और ब्लू काइट। तो बेटा यहाँ पर ब्लू किसके लिए यूज किया गया है? Blue is use for sky. Okay, next B part देखिए, टाइड्स ऑफ विंड्स मीन्स। तो टाइड्स ऑफ विंड्स, विंड्स जो है उसका क्या मतलब है? विंड करंट्स हैं या सेलिंग शिप है? तो tides of winds means wind currents, ठीक है। यहाँ पर स्काई है and this is wind currents. Tide of winds means wind currents. Next देखिए, the crest means that the kite reaches the sound और टॉप। तो जो क्रेस्ट होता है बेटा वो क्या होता है? क्रेस्ट होता है टॉप, ठीक है, शिखर जिसको आप कह सकते हो, हाइट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है? टॉप। ओके, नेक्स्ट देखिए, the kite looks bright when it is old और न्यू। तो कब जो है काइट ब्राइट लगता है? When it is new. Okay, in the sky, next E part, in the sky the kite soars like a bird और शिप। तो बेटा स्काई में काइट का जो कंपैरिजन है वो किससे किया गया है? Kite soars like a ship, ठीक है। हमने पढ़ा बर्ड के साथ नहीं है, शिप के साथ उसका कंपैरिजन किया गया है। It fly like a ship on waves. Next F part देखिए, the dash help the kite to reach the top, ship और विंड। तो कौन उसको हेल्प करती है उसको टॉप पर पहुंचने के लिए? सो द विंड जो है, wind helps the kite to reach the top. तो इस तरह से आप इनको फिल करेंगे। नेक्स्ट जो स्टेंजा है अब हम उसके जो फिलअप्स हैं वो करेंगे। देखिए नेक्स्ट स्टेंजा है, the kite rest at the top in the sky when the wind falls. तो काइट जो है वो रेस्ट करती है जब विंड जो है वो रुक जाती है। You wind back the string when it string slacks. जब वो स्ट्रिंग जो है लूज हो जाती है, रस्सी लूज हो जाती है, तो आप क्या करते हैं, उसको पीछे खींच लेते हैं। When a new wind blow you at unwind it again. तो जब नई हवा चलती है, नई ब्लो आती है, नई ब्रीज आती है, तो फिर जो है ये उड़ने लगती है। The new wind fill the wings of the kite with air and it goes up again. फिर से ये उड़ने लगती है। सो ए पार्ट है यहाँ पर, the kite seems to rest means it is somewhat still in the sky और water. So the kite seems to rest, कहाँ पर ये रेस्ट करती है? In the sky. Okay, सेकंड देखिए, you wind the string when it goes, when it goes slack और बैक। तो बेटा क्या है, हमने अभी ऊपर पढ़ा ना स्लैक, यानी वो जब लूज हो जाती है हम उसको क्या करते हैं, you wind the string when it goes slack. Okay, तो स्लैक आएगा। नेक्स्ट देखिए C part, the kite is filled with new ice और ब्रीज। तो बेटा किससे फिल हो जाती है kite? With a new breeze. Okay, when the new wind blows and it gives wings to fly. उसको क्या देती है, जो न्यू ब्रीज है उसको उड़ने के लिए विंग्स दे देती है, यानी फिर से जो काइट है वो उड़ने लगती है। तो यहाँ पे स्लैक फिल करेंगे, ब्रीज फिल करेंगे एंड then wings fill करेंगे। नेक्स्ट देखिए third stanza, a new kite looks bright in the blue sky, but an ugly thing you will see is when a kite gets stuck on a tree then it flutter tied to a piece of string. So यहाँ पर हमने पढ़ा था कि अब यहाँ पर जो काइट है वो जो है अगली हो गई है, वो जैसे फ-, जो फंस जाती है पेड़ के अंदर तो उसके, उसे क्या होता है, उसके अंदर होल्स हो जाते हैं, फिर वो अगली लगती है, वो इतनी अट्रैक्टिव नहीं रहती है। ओके, ए पार्ट क्या है यहाँ पे, the kite is struggling on the top of the tree. ठीक है, कहाँ पे वो जो स्ट्रगल कर रही है बेटा, जैसे हम उसको निकालने की कोशिश करते हैं फिर वो फट जाती है, तो वो स्ट्रगल जो है वो काइट का कहाँ पे चलता है, ट्री पे चलता है, क्रेस्ट पे चलता है, तो वो चलता है ट्री पे। ठीक है, तो आप यहाँ पे फिल करेंगे ट्री। नेक्स्ट देखिए द ऑपोजिट ऑफ टॉप। तो टॉप का ऑपोजिट क्या होता है, टॉप का ऑपोजिट क्या है, बॉटम। टॉप का मतलब ऊपर, ठीक है, और बॉटम का मतलब क्या होता है, नीचे। सो ऑपोजिट आपको यहाँ पर लिखना है टॉप का, that is bottom. तो ये जो आपके हो गए फिलिप्स। अब नेक्स्ट करते हैं, देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है। Now let's colour the picture below following the instruction provided in the statement. यहाँ पर पिक्चर गिवन है और यहाँ पर जैसे ये क्लाउड्स के अंदर जो आपको इंस्ट्रक्शन गिवन है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर इसमें कलर करना है। सो देखिए द काइट इज ब्लू, तो बेटा काइट जो है उसमें ब्लू कलर करेंगे। The girl has black hair, तो गर्ल जो है इसके हेयर्स कैसे हैं, ब्लैक हैं, तो आप इसमें एक ब्लैक कलर फिल करेंगे। The girl is wearing red skirt, तो जो स्कर्ट है इसके अंदर रेड कलर फिल कर देंगे। एंड येलो टॉप, तो बेटा टॉप जो है उसमें कौन सा कलर करेंगे, उसमें येलो कलर करेंगे। Next the tail of the kite is green, तो जो ये टेल है इसके अंदर आपको ग्रीन कलर फिल करना है। And the girl is wearing brown shoes, तो शूज़ हैं बेटा उसमें आपको ब्राउन कलर करना है। ठीक है, काइट में कैसा कलर करना है, blue, the kite is blue. ठीक है, काइट में ब्लू करना है, हेयर में जो है ब्लैक।
येलो टॉप है, ब्राउन शूज़ हैं, रेड स्कर्ट है एंड ग्रीन जो है वो काइट की टेल है। तो ये कलर कंप्लीट जो है आपको यहाँ पर फिल करना है और ये आपकी जो है वर्कशीट बेटा कंप्लीट होती है। I hope आपको ये वर्कशीट क्लियर है, काफ़ी इजी इंटरेस्टिंग वर्कशीट थी ये। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए and thanks for watching, have a nice day.